सीम जरम ठाकुर ने कहा कि पॉंग बांग में खेती करने की मंजूरी देने की संभाबनाओं को तलाशा जाएगा ये आश्वारसन सीम जरम ठाकुर ने पॉंग बांग बिस्तापितों के प्रतिनीदी मंडल को दिया पॉंगबांद बिस्तापित पूर्व सांसर राजन शुषांद की अगवाई में मांगों को लेकर सीम जैरम ठाकुर से मिलने विधान सबा परशल तपावुन पहुंचे मुख्यमंतरी जैरम ठाकुर ने कहा कि पॉंगबांद में खेती करने की मंजूरी देने की संभावनों को तलाशा जाएगा ये आश्वासन मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने पौंगबांद विस्पात्मों के पतिनिति मंदल को दिया पौंगबांद विस्थापित पौॉरुसांसर राजन शुषांद के अगवाई में मागों को लेकर सीम जैराम ठाकुर से मिलने बिधान स्वा पौंगबांद विस्थापित नारिवाजी करते हुए बिधान स्वा पौंचे गेट पर स्वक्षा कर्मियों ने रोक दिया इस दोरान पूरो मंतरी राजन शुषान्त की पुलिस कर्मियों के साथ हल्की भैस वाजिवी हो गई इसके बाद राजनशिशांद की अगवाई में पॉरुसांसर राजनशिशांद ने मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर को बताया कि पॉरुसांसर राजनशिशांद ने मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर को बताया कि पॉरुसांसर राजनशिशांद ने मुख्यमंत्री जैराम ठा क्यों कर रहा है जमीन हमारी गई है हमें समझोते की शर्त मंजूर हुई नहीं तो इसलिए आज हम इस समझोते को तोड़ करके मुख्य मंत्रजी से में प्रातना करूंगा इसी विदानसवा के सत्र में आप यहां बिल पास कर दीजिए कि प्राना समझोता तोड़ दिया है को नहीं बात नहीं होगी पंजाब राज्य ने भी तोड़ दिया था रहाना के साथ तो पॉंग्डाम आश्यों की हित में यह समझोता तोड़ दिया जाए फिर हम निपतेंगे राज्जिस्तान सरकार से कैसे निपता है लेकिन मैं भूके नहीं मरने दूंगा पॉंग्डाम मुख्यमंत्री जारम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार पॉंग्डाम विस्थापतों के समुचित पुर्णरवास को सुनिश्चित बनाने के लिए प्रतिवद है सरकार के प्रयास है कि शीगरे इस मामले में स्थाई समाधान हो जब पानिकास तर नीचे चला जाता है उस वक्त उस जमीन को कल्टिवेट करने की जाज़त जो है वो अधिकारिक रूप से तो नहीं लेकिन उसके बाब्दूर भी जो है उसमें लोग करते रहे है वाइल लाइफ को संच्री के कुछ अधिकारियों के साथ मेरे पिछली साल भी बातित हुई उनकों ने कहा भी है इस वारे में कि जो परंपरा आज से पहले रही है उसको काइम रखें मैं यह भी बात आई कि कुछ लोगों ने उसमें भी शिकायत्ते करके जो है उसमें जो है कि वही इसमें किस पर क्यों हो रहा है तो ऐसी चीजों के कारण वो इस दो जमीन जिस जमीन पर कम से का अपने रोजगार के लिए अपने परिवार के लिए रोटी-्रोजी का गुजारा निकाल सके जो आपने यहां पर इसमें लिखा हुआ है उसमें कोई रास्ता निकल सके उस पर रास्ता निकालने के पुरी कोश्री करूंगा और बैठ करक को हमारी पानी के कारण जो है और पानी हमारी यहाँ से जाता है जती हम पाइं तुर लेता से सरण से भीचार कर देशे को लेकर अगर यह उस दो करता है हलांकि पिछले साथ लास्ट यह तो हाई कोड में भी इस सारी बात को लेकर के आगे बढ़ाया था अगर वहां की सरकार जो है वह जमीन देने की परस्थिति ने बंटी जिन को मुरब्य मिलने थे उनको जमीन देने की परस्थिति उनको पैसे दे ताकि कम से कब अपना परिवार को वो खड़ा करने की परस्थिति में तो हो लेकिन उसके बहुत दूस भी उनने जहाओ उसमें मना कर दिया कोई six a section है वहाँ पर राजस्तान कहा जिसका जिक्र की करते हो बार बार